Hello friends, welcome to my channel Shraddha's health affair. Friends, आज मैं आप लोगों के साथ Fruit Cake की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसके दो मेथड बताऊँगी, एक कुकर में बेक करने की, दूसरा माइक्रोवेव ओवन में। तो यहाँ पर केक की शुरुआत करने से पहले हम कुकर को गर्म होने रख देते हैं। कुकर की आ, अंदर से आप रबर और विसल दोनों निकाल दें। अंदर मैंने एक प्लेट रख दी है जिसके ऊपर हम अपना ग्लास रखेंगे। यहाँ मैं ग्लास में बना रही हूँ, आप कटोरी में भी बना सकते हैं। मैं ये दिखाना चाहती हूँ कि आप किसी भी बर्तन में, भगोने में, कटोरी में, किसी भी चीज़ में आप केक तैयार कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपके पास बेक करने के लिए कोई मोल्ड हो। तो देखिए, दूसरा केक मैं कन्वेक्शन में बनाने वाली हूँ, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे ये एल्युमिनियम का गोल एक बर्तन ले लिया है और इसके लिए मैं बटर पेपर की तैयारी कर रही हूँ। बटर पेपर को मैंने उसके अकॉर्डिंग काट लिया है। अब हम इसकी ग्रीसिंग करेंगे। तो मैंने ऑयल ले लिया है और इसे हम अच्छे से ग्रीस करेंगे। ग्लास को भी हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। यहाँ पे ग्लास की जगह आप कटोरी, भगोना, जो भी आपके कुकर में बर्तन आ जाए आप उसका यूज़ कर सकते हैं। फ्रेंड्स, कुकर में बेक करने में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है, कन्वेक्शन में बहुत जल्दी केक तैयार हो जाता है और दोनों में मैं आपको अंतर भी दिखा दूँगी। अब मैंने यहाँ बटर पेपर लगा दिया और थोड़ा सा ग्रीसिंग उसके ऊपर भी कर दी है। अब हम केक बनाना शुरू कर रहे हैं। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ हाफ़ कप ऑयल। ये वन फोर्थ कप है फ्रेंड्स, इसलिए मैं दो कप डाल रही हूँ, यानी कि one fourth plus one fourth, आधा कप मैंने लिया है रिफाइंड ऑयल। अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ़ कप चीनी, पिसी हुई शुगर। इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से बीट करने के बाद अब हम इसमें अपने ड्राई इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने लिए वन कप मैदा, one teaspoon baking powder, half teaspoon baking soda. इनको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और फिर स्ट्रेनर की सहायता से इसे छान लेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मिक्सचर बहुत गाढ़ा है तो इसीलिए हमें यहाँ पर दूध की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर मैंने लिया है थ्री फोर्थ कप दूध। ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर है, न ठंडा है न गर्म है। इसे हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे और एक बैटर तैयार करेंगे। इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं होने चाहिए, तो आप थोड़ा थोड़ा दूध ऐड करते जाएं और बैटर तैयार कर लें। थ्री फोर्थ कप दूध हमारा देखिए फ्रेंड्स पूरा लग चुका है और बैटर भी हमारा बहुत अच्छा तैयार हो गया है।
आपने देखा बिल्कुल इजी स्टेप्स हैं और कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपके पास घर में ना हो। इस टाइम पे जब आप घर में आपके पास टाइम है तो आप ये बना के देखें, खाने में बहुत टेस्टी बनता है। तो यहाँ पे ऐड किया है फ्लेवर देने के लिए मैंने वन टीस्पून वनीला एसेंस। अगर वनीला एसेंस नहीं है फ्रेंड्स तो आप इसे स्किप कर सकते हैं या इसकी जगह पे आप चुटकी भर दालचीनी का पाउडर भी डाल सकते हैं। यहाँ पे ड्राई fruit cake बना रहे हैं तो थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट ले लिए हैं जिसमें मिक्स है काजू, किशमिश, बादाम और अखरोट। और साथ में मेरे पास यहाँ पर ड्राइड कैंडीड जो होते हैं, कैंडीड फ्रूट आते हैं, वो थे तो मैंने उसको भी बारीक काट लिया है, उसको भी मैं इसमें ऐड करूँगी। अगर आपके पास कैंडीड फ्रूट नहीं है तो आप उसकी जगह पे टूटी फ्रूटी भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिंपल भी बना सकते हैं, बिना नट्स के भी बना सकते हैं, पर ड्राई fruit cake बना रहे हैं तो मैंने इसीलिए यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट भी ऐड किए हैं। ड्राई फ्रूट में मैंने वन टीस्पून मैदे को थोड़ा थोड़ा सा डस्ट करके तब इसमें मिक्स किया है। अब हम मोल्ड में ये बैटर डालेंगे। थ्री फोर्थ ही भरना है ग्लास को दोस्तों, क्योंकि थ्री फोर्थ भरेंगे तभी ये फूल के पूरा ऊपर तक आ जाएगा। बाकी बैटर को मैंने अपने दूसरे केक टिन में डाल दिया है। इसको हल्का सा टैप कर लें। और ये मैदे से कोट किए हुए जो ड्राई फ्रूट्स हमने थोड़े से बचा दिए थे, यहाँ पर हम ऊपर से इसको स्प्रिंकल कर देंगे। अब हम इसे बेक करने के लिए ले चलते हैं। तो पहले जो हमने कुकर को रखा हुआ था प्रीहीट करने के लिए स्लो आंच पर, उसमें हमने अपना ग्लास रख दिया है और गैस को अब हम मीडियम टू लो पे रखेंगे और इसमें दोस्तों 50 मिनट लग जाते हैं पकने में। दूसरे टिन को मैंने माइक्रोवेव में रख दिया है, जिसे मैंने प्री हीट कर रखा था 10 मिनट के लिए। इसे हम कन्वेक्शन मोड पे 180 डिग्री पर पूरे 30 मिनट के लिए बेक करेंगे। अपने अपने माइक्रोवेव का अलग हिसाब होता है तो आप 30 मिनट डायरेक्ट ना लगाएँ 25 मिनट ही लगाएँ। उसके बाद चेक करके देख लें। मेरा केक मैं यहाँ 30 मिनट ही बेक करती हूँ, मुझे अपना अवन का टेम्परेचर पता है क्योंकि। और ये देखिए विद केवल 30 मिनट में बहुत ही अच्छे से बेक हुआ है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। आप 25 मिनट का टाइमर लगा सकते हैं और बीच में आप उसको चेक भी कर सकते हैं, पर बार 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 आपको माइक्रोवेव या कुकर को खोलना नहीं है। तो केक हमारा तैयार हो चुका है माइक्रोवेव का और देखिए थोड़ी देर बाद ही हमारा कुकर वाला केक भी तैयार हो गया है। और फ्रेंड्स आप देखिए कितना राइज़ हुआ है केक और पूरा ऊपर तक भर चुका है। अब हम इसे चेक करेंगे तो यहाँ पे मैंने एक सलाई से इसको देखिए इस तरह से चेक किया है और ये अंदर तक बिल्कुल पक चुका है। तो बहुत गर्म है इसलिए मैं कपड़े की सहायता से इसे बाहर निकाल रही हूँ। और अब हम इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। गर्म निकालने की कोशिश ना करें फ्रेंड्स, मैंने ग्लास वाला थोड़ा सा गर्म निकाल लिया था इसलिए ये थोड़ा सा टूट गया। केक टिन हमारा पूरी तरह से ठंडा हो चुका है, इसे मैं निकाल ले रही हूँ पहले। लगभग आधा घंटा ज़रूर ठंडा होने दें इसे। मुझे वीडियो बनाना था तो इसलिए मैंने थोड़ा जल्दी निकाल लिया है, पर आप इसे पूरी तरह से ठंडा होने दें।
अब ये देखिए, इसके ऊपर प्लेट रख के हम इसे ऊपर से टैप करेंगे और बहुत ही ईजीली हमारा केक बाहर आ जाएगा। तो देखिए कितनी आराम से ये निकल आया है। अब हम बटर पेपर को इसमें से अलग कर देंगे और वापस से केक को फ्लिप करके पलट लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही डेलिकेट हमारा ये केक बनके तैयार हुआ है। आ, केक टिन मेरा बड़ा था, बैटर कम था, इसलिए आप देखिए थोड़ा ज़्यादा राइज़ नहीं हुआ उस टिन में। पर आप ग्लास वाले को देख के अंदाज़ लगा सकते हैं कि परफेक्ट रेशियो से हमने केक तैयार किया है और बहुत ही अच्छा राइज़ हुआ है। अब आप देखिए, जैसा मैंने कहा था, ग्लास मेरा पूरी तरह से ठंडा नहीं हुआ है और मैं इसे गर्म में ही निकालने की कोशिश कर रही हूँ, तो ये इसलिए नीचे से थोड़ा सा देखिए आप बिखर गया था। अदरवाइज़ केक बिल्कुल अच्छे से राइज़ हुआ, बहुत अच्छा और टेस्टी बना। तो इसको थोड़ा सा ठंडा होने के बाद ही काटें। और इस तरह से देखिए केक के स्लाइसेस भी मैंने कर लिए हैं। तो आइए इसे सर्व करते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है टी टाइम के लिए। ये केक बहुत टेस्टी लगता है और बहुत जल्दी बन जाता है। अगर माइक्रोवेव है फ्रेंड्स तो आप आधे घंटे के अंदर ये तैयार कर सकते हैं। तो दोस्तों आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। मैंने घर की ऐसी चीज़ें बताई हैं जो आपके घर में अवेलेबल हैं इस टाइम, तो ट्राई करें इस रेसिपी को और अपने एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर करें कि आपका कैसा बना। अगर आप मेरी कोई भी रेसिपी बना रहे हैं तो उसे एफबी पेज पे भी मेरे शेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.